हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आपने एक कहावत तो जरूर सुनी होगी कहां राजा भोज और कहां गंगुतेली लेकिन साइद आपको इसकी पीछे की कहानी के बारे में नहीं पता होगा तो आपको जादा सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको इसी कहावत की पीछे की कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं कहां राजा भोज कहां गंगुतेली इस कहावत को फिल्मी गानों में भी पुरोया गया है यही नहीं तंज कसने के लिए भी इस कहावत का प्रयोग किया जाता है कहावत इतनी लोग पुरिय है कि आम बोलचाल में कहीं न कहीं सभी के जुवान पर निकल ही जाती है लेकिन इस कहावत की कहानी की सत्यता क्या है हम इस पर आज प्रकास डालेंगे मध्य प्रदेश के भोपाल से करीब 2500 किलोमीटर दूर धार जिलाही राजा भोज की धार नगडी कहा जाता है 11 वी सदी में यह सहर मालवा की राजदानी रह चुका है और जिस राजा भोज ने इस नगडी को बसाया उस राजा की प्रसंसा करते आज तक बड़े बड़े विद्वान ही नहीं राजा महराजा और सामान ने जन्वी करते आ रहे हैं राजा भोज के प्रसंसकों की देश विदेश में कमी नहीं है बहु मुखी प्रतिवा के धनीर राजा भोज सस्त्रों के ही नहीं बलकि सास्त्रों के भी गयाता थे उन्होंने वास्तु सास्त्र व्याकरण, आयुर्वेद योग, साहित्य और धर्म पर कैई गरंथ और टी काएं लिखे जो विद्ध जनों से तिरोहित नहीं है कहा जाता है कि मध्यपृदेश की राजधानी भोपाल को एक जमाने में भोजपाल कहा जाता था और बाद में इसका जैगायव होकर इसका नाम भोपाल पड़ गया वी आईपी रोड से बोपाल सहर में प्रवेश करते ही राजा भोज की एक विसाल मूर्ती के दर्सन होते हैं 11 सदी में अपने 40 साल के सासनकाल में महराज भोज ने कई मंदर और कई इमारतों का निर्मान करवाया उसी में से एक है भोज साला कहा जाता ही कि राजा भोज सरस्वती के पास थे और उन्होंने भोज साला में सरस्वती की एक प्रितमा भी इस्थापित कराई थी जो आज लंदन में मौजूद है चलिए दोस्तों अब बात करते हैं गंगु तेली की गंगु तेली नहीं अब तू गांगे तेलंग गंगु अर्थाद गंगे कलचुरी नरेश और तेली अर्थार चालुका नरेश तेले दोनों मिलकर भी राजा भोज को नहीं हरा पाए थे ये दक्षिन के राजा थे और इन्होंने धार नगरी पर आक्रमण किया था मगर मुह की खानी पड़ी तो धार के लोगों ने ही हसी उड़ाई की कहां राजा भोज कहां गांगे तेलंग गांगे तेलंग का यही विक्रत रूप है गंगु तेली जो आज कहां राजा भोज कहां गंगु तेली के रूप में पैसिद है धार सहर में पहाड़ी पर तेली की लाट रखी है कहा जाता है कि राजा भोज पर हमला करने आयत तेलंगाना के राजा इन लोहे की लाट को यही छोड़ गए और इसलिए इन्हें तेली की लाट कहा जाता है तो दोस्तों आज आपने जाना कहां राजा भोज और कहां गंगू तेली कहावत के पीछे की कहानी के बारे में ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और सेयर करना न भूले हमारा ये चैनल